हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका एक और नई वीकली P&L वीडियो में। वेल, आज हम देखने वाले हैं मेरा twenty second of July से twenty six of July तक का वीकली P&L। इस हफ्ते का सीरियसली बहुत ज्यादा इंतजार था हम सबको, because twenty third of July को बजट आने वाला था, जहां पे ट्रेडर्स के लिए कुछ बड़े-बड़े ऐलान करने वाले थी गवर्नमेंट। एंड वैसे कुछ ऐलान हुए भी हैं जिसकी वजह से बहुत ज्यादा क्रेजी मूव थी मार्केट में। एंड अभी आपको मैं चार्ट में दिखाऊंगा ना, आपकी आंखें एकदम खुली की खुली रहने वाली हैं। तो सबसे पहले मैं आपको एक बार अपना P&L दिखा देता हूं, उसके बाद मैं इंडिविजुअल डेज के बारे में डिस्कस करूंगा। सो, ये मेरा डैशबोर्ड है, इसको एक बार रिपोर्ट सेक्शन में चलते हैं। अभी इक्विटीज में तो मैं कुछ ट्रेड करता नहीं हूँ, तो फ्यूचर्स एंड ऑप्शंस में ये स्टार्टिंग डेट हम ले लेंगे ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जुलाई से लेके ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई तक का। अब यहाँ पे आप देखिए रियलाइज P&L है seventeen thousand five seventy rupees and net realise P&L आया है sixteen thousand nine eighty rupees. तो ये लगभग आप सेवनटीन थाउजेंड रुपीज के आसपास लगा सकते हैं, जिसमें चार्जेस एंड टैक्सेस थोड़े कम लगे हैं, बिकॉज यहाँ पे मैंने पूरे हफ्ते में सिर्फ तीन ही ट्रेडिंग सेशन ट्रेड किया है। अब कोई ऐसी गवर्नमेंट हॉलीडे नहीं थी मार्केट में, पूरे हफ्ते मार्केट एकदम अच्छे से रन की है, पांचों ट्रेडिंग सेशन थे, लेकिन यहाँ पे मैंने पहले दो ट्रेडिंग सेशन में हफ्ते के ट्रेड नहीं किया, बिकॉज मैं एक परसेंटेज भी रिस्क नहीं लेना चाहता था अपनी कैपिटल पे। So twenty second of July Monday का दिन and twenty third of July Tuesday का दिन मैंने यहाँ पे ट्रेड किया ही नहीं, अपना ट्रेडिंग चार्ट खोला ही नहीं मैंने। एंड यहाँ पे मैंने वेडनेसडे से ट्रेड किया था। तो ना सबसे पहले मैं आपको एक बार मंडे एंड ट्यूसडे का चार्ट दिखाता हूँ जो मैंने ट्रेड नहीं किया था। यूजुअली मैं ये मिड कैप निफ्टी में ट्रेड करता हूँ। अब अगर मैं मंडे के दिन ट्रेड करता डेफिनेटली मुझे यहाँ पे बहुत ज्यादा अच्छा पैसा बनता, बिकॉज मार्केट ने एक तरफ की डायरेक्शनल मूव की है एंड उसके बाद साइडवेज हो गई। बट ये चीज तो मैं ट्रेडिंग सेशन खत्म होने के बाद बता रहा था ना कि मुझे बहुत ज्यादा अच्छा पैसा बनता, बट यहाँ पे लॉसेस का भी तो ज्यादा चांसेस थे ना, बिकॉज मार्केट इतनी ज्यादा वॉलेटाइल है। एंड जब भी ऐसा कोई सिनेरियो आता है या तो कोई ऐसा बजट वाला टाइम आ जाए या जैसे इलेक्शन का रिजल्ट था, तो वहां पे मैं यही कोशिश करता हूँ कि ना मैं ट्रेडिंग करूँ ही ना, बिकॉज यहाँ पे ना मुझे पूरा साल मिलने वाला है ट्रेडिंग के लिए। एंड अगर मैं एक या दो दिन ट्रेड मिस भी कर दूंगा उसमें ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, बिकॉज मुझे कोई एडिक्शन नहीं है ट्रेडिंग की। ट्रेडिंग को मैं एक प्रॉपर प्रोफेशन की तरह देखता हूँ एंड अगर मुझे लगता है कि मेरे कैपिटल को रिस्क हो सकता है देन वहां पे मैं ट्रेड नहीं लेता हूँ, बिकॉज कैपिटल प्रोटेक्शन ही मेरे लिए सबसे ज्यादा जरूरी है। तो मिड कैप निफ्टी में जो भी मेरे कोर्स मेंबर्स हैं उन्होंने भी अगर ट्रेड किया है मिड कैप निफ्टी में, उनको डेफिनेटली पैसा बना होगा। बट यहाँ पे पर्सनली मैंने अपनी कैपिटल रिस्क पे नहीं डालना था, इसलिए मैंने बिल्कुल भी ट्रेड नहीं किया था। अब एक बार मैं आपको ट्यूसडे का दिन भी दिखा देता हूं। सो अब ये देखिए ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई का दिन ट्यूसडे। वेल एक बार ना मैं इसका सीपीआर हटा देता हूं आपको। अब ये देखिए मार्केट एकदम फ्लैट खुली थी, कंटिन्यूसली फॉल करती है एंड ये देखिए ये कितनी बड़ी बड़ी वीक बनाई है ना। ऑनेस्टली इसमें काफी ज्यादा स्टॉप लॉस हिट हो जाते। अब देखिए जैसे ये 940 वाली कैंडल है, उसके बाद ये 1115 वाली कैंडल है, कितनी बड़ी बड़ी कैंडल बनी है। 1110 पे मार्केट चल रही थी 23,595। इस लेवल से 300 पॉइंट्स 1.27 परसेंटेज फिर निफ्टी फॉल करती है एंड उसके बाद वापस उसी लेवल पे जाती है। अब अगर मुझे पता है कि ऐसी ही मूव मार्केट में आने वाली है बिकॉज़ बजट का टाइम है, तो मैं क्यों भाई इसमें ट्रेड करूँगा एंड मैं क्यों अपनी कैपिटल को वहाँ पे रिस्क पे डालूँगा। वेल, वो बात अलग है कि मेरी स्ट्रेटजी के हिसाब से अगर मैं 23 जुलाई को भी ट्रेड करता, मुझे वहाँ पे बहुत ज्यादा अच्छा पैसा बनने वाला था, बट फिर भी मैं बिल्कुल भी ऐसे रेडी नहीं हूँ अपनी कैपिटल को रिस्क पे डालने के लिए, इसीलिए मैंने 23 जुलाई को भी कोई भी यहाँ पे ट्रेड नहीं लिया था। अब मैंने यहाँ पे अपनी ट्रेडिंग वापस रिज्यूम की थी ट्वेंटी फोर्थ ऑफ जुलाई को, ये वेडनेसडे था एंड मैंने बैंक निफ्टी में ट्रेड किया था, मुझे one thousand six seventy seven rupees का प्रॉफिट हुआ है। 24 जुलाई को जब मार्केट वापस थोड़ी सी सेटल हो गई थी एंड सारी की सारी न्यूज मार्केट में आ चुकी थी, उसके बाद मुझे ट्रेड करना थोड़ा ठीक लगा एंड इसीलिए मैंने 24 जुलाई को ट्रेड किया था। वेल, मॉर्निंग में आप देखेंगे मॉर्निंग में मार्केट काफी ज्यादा वॉलेटाइल थी, लगभग 10 बजे तक ऊपर नीचे की काफी बड़ी बड़ी मूव थी एंड 10 बजे तक काफी स्टॉप लॉस हिट भी हुए थे, लेकिन उसके बाद मार्केट एक तरफ की डायरेक्शनल मूव कर दी थी, जिसकी वजह से हमें यहाँ पे ठीक ठाक प्रॉफिट हो गया था। अब उसके बाद जो अगला ट्रेडिंग सेशन था वो था ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ जुलाई, ये थर्सडे का दिन था, मैंने निफ्टी में ट्रेड किया था, थर्टीन थाउजेंड फोर्टी थ्री रुपीज का इसमें प्रॉफिट हुआ है। तो थर्सडे का दिन काफी यहाँ पे सिंपल सा दिन था बिकॉज मार्केट अच्छा खासा गैप डाउन खुलती है एंड गैप डाउन खुलने के बाद मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाती है। अब गाइज ये चीज ना मैंने आपको बहुत बार समझाई है कि जब भी मार्केट में ऐसा बहुत बड़ा गैप अप या गैप डाउन होता है एंड अगर वहाँ पे आप Algo Trading करते हैं अपनी स्ट्रैटेजी के हिसाब से, प्रीमियम्स में बहुत ज्यादा डिफरेंस आता है एंड जब भी वो प्रीमियम्स में डिफरेंस आएगा, हो सकता है वो चीज कभी-कभी आपके अगेंस्ट काम करे लेकिन कभी-कभी आपके फेवर में काम करे। अब जैसे इतना बड़ा गैप डाउन हुआ था जिसकी वजह से जो मेरा पुट ऑप्शन है उसका प्रीमियम मुझे लगभग 81-82 रुपीस का मिला था एंड कॉल ऑप्शन का प्रीमियम लगभग मुझे 50 रुपीस का मिला था। तो वहाँ पे प्रीमियम्स में 30 रुपए का डिफरेंस था, 50 रुपए का मुझे कॉल ऑप्शन मिला है एंड 80 रुपीस का मुझे पुट ऑप्शन मिला है, जिसकी वजह से अब मेरी ट्रेड लेते ही ना मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाती रही, जिसकी वजह से मेरे कॉल ऑप्शन में कुछ यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हुए थे, लेकिन वो मेरे स्टॉप लॉस 50 रुपए के प्रीमियम पे हिट हुए हैं एंड जो लेग मुझे प्रॉफिट बना के दे रहा था वो 80 रुपीज का लेग था जो मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे रहा था, जिसकी वजह से ओवरऑल मैंने अपना ट्रेडिंग सेशन ग्रीन में ही क्लोज किया था। ये चीज मैं आपको बार-बार बताता हूं कि जब भी ऐसे डिफरेंस आता है प्रीमियम्स में, कभी-कभी वो आपके फेवर में करेगा काम, कभी-कभी आपके अगेंस्ट करेगा, लेकिन इवेंचुअली अगर आप देखेंगे ना लॉन्ग रन में वो आपके फेवर में ही काम करता है। बिकॉज 80 रुपए का जो मैंने प्रीमियम सेल किया था उसके बाद मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जाती चली गई एंड 80 रुपए वाला प्रीमियम मेरा जीरो हो गया, तो वो 80 रुपए मुझे पूरे मिल गए एंड जो 50 रुपए का प्रीमियम था उसने मुझे थोड़ी दिक्कत दी थी, but it was fine because difference already बहुत ज्यादा था। यही सेम चीज अगर मान लो मुझे 50-50 रुपए का प्रीमियम मिलता, मार्केट इतना बड़ा गैप डाउन ना होता, 50 रुपीज का call option and 50 rupees का, अ, पुट ऑप्शन ही दोनों मुझे मिलते, तो उस सिचुएशन में मुझे प्रॉफिट होता, बट इतना बड़ा प्रॉफिट ना होता, उसमें अराउंड 3 या 4 हजार रुपए का प्रॉफिट होता, उससे ज्यादा ना होता। तो इसीलिए ये चीज आपको समझनी बहुत ज्यादा जरूरी है। अब उसका अगला जो ट्रेडिंग सेशन था वो था ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई, ये मैंने सेंसेक्स में ट्रेड किया था, मुझे टू थाउजेंड एट फिफ्टी रुपीज का प्रॉफिट हुआ है।
वेल, सेंसेक्स वाला दिन भी थोड़ा सा वॉलेटाइल ज्यादा था। अब अब जो मैं आपको बता रहा था काफी टाइम से कि ना मार्केट यहाँ पे अच्छा पैसा बना के दे रही है सेंसेक्स, बट अब शायद हो सकता है कि किसी ना किसी की नजर लग गई, बिकॉज अब सेंसेक्स थोड़ी सी गड़बड़ करता है, इतनी ज्यादा वॉलेटिलिटी होती है उसमें कि भाई क्या ही बताया जाए। अब आप अगर ये चार्ट देखेंगे ना, मॉर्निंग से ही मार्केट एक तरफ यहाँ से कंटिन्यूसली ऊपर गई है, बट प्रीमियम्स ऐसे रिएक्ट नहीं करते हैं सेंसेक्स में। सेंसेक्स के प्रीमियम्स अपने ही धुन में चलते हैं, वो चार्ट के हिसाब से तो चलते ही नहीं है। बिकॉज यहाँ पे फ्राइडे वाले दिन क्या दिक्कत हुई थी, मार्केट इवन दो ऊपर जा रही थी, कॉल ऑप्शन के प्रीमियम्स इंक्रीज हो रहे थे, लेकिन पुट ऑप्शन का प्रीमियम बिल्कुल भी डिके नहीं हो रहा था। एंड ये चीज लगभग 11 बजे तक हुई थी मार्केट में, जहां पे इवन दो मार्केट ऊपर जा रही है, पुट ऑप्शन का प्रीमियम बिल्कुल भी डिके नहीं हो रहा था। वेल, मुझे याद है पुट ऑप्शन का मेरा प्रीमियम लगभग आई थिंक 145 के आसपास का मैंने सेल किया था एंड 11 बजे तक जिस लेवल पे मैंने ट्रेड ली थी उससे लगभग 150 पॉइंट्स मार्केट ऊपर जा चुकी थी एंड जो स्ट्राइक प्राइस मैंने सेल किया था वो आउट ऑफ द मनी हो गया था, लेकिन फिर भी वो 145 का जो मैंने सेल किया था वो अराउंड 125 के आसपास चल रहा था, जो साफ दर्शाता है कि प्रीमियम डीके बिल्कुल भी नहीं हो रहा था। एंड वहां से अगर स्लाइटली भी मार्केट फॉल कर जाती देन वो जो 125 का प्रीमियम है वो वापस से 150 155 का हो जाता, जिसकी वजह से फिर वो दिक्कत हो जाती। अब गाइज ये चीज जो मैं आपको समझा रहा हूं ये आप तभी मेरे से कनेक्ट कर पाएंगे अगर आपने भी Algo Trading करी होगी या लाइव मार्केट में आप भी प्रीमियम्स को ट्रैक कर रहे होंगे, तो ही जो मैं आपको समझा रहा हूं ना उससे आप मेरी बात से कनेक्ट कर पाएंगे। एंड अगर आप कनेक्ट कर पा रहे हैं मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि क्या क्या आपको दिक्कतें महसूस हुई थी, बिकॉज मेरे हिसाब से तो सेंसेक्स में थोड़ी सी अभी आजकल दिक्कत चल रही है ये चीज की। चार्जेस एंड टैक्सेस मेरे 588 रुपीज लगे हैं, जिसमें 300 रुपए की मुझे ब्रोकरेज लगी है, जीएसटी, एसटीटी, अब तो भाई एसटीटी भी बढ़ा दी है गवर्नमेंट ने, मुझे समझ ही नहीं आ रहा कि गवर्नमेंट क्या करना चाह रही है। और एक्सचेंज ट्रांजैक्शन टैक्स ये सब आप पूरा देख सकते हैं। सो ओवरऑल 17,000 का हमें प्रॉफिट हुआ ये हफ्ते में, इट इज फाइन। अब यहाँ पे दो चीजें हैं, या तो मैं 17,000 का प्रॉफिट देख के खुश हो जाऊं, या फिर मैं ये सोचता रह जाऊं कि काश अगर मैंने मंडे और ट्यूसडे को भी ट्रेड किया होता देन ये 17,000 का प्रॉफिट लगभग मुझे 35 से 40,000 रुपए का प्रॉफिट दिखता। वेल, मेरे पास दोनों ही ऑप्शन है, बट मैं पहला ऑप्शन हमेशा प्रेफर करता हूं कि जो मुझे प्रॉफिट हो गया वही मेरी किस्मत का था एंड वो लेके मैं खुश हूं। आगे मैं और ज्यादा काम करता रहूंगा, बट मैं पूरे दिन यही सोचता नहीं बैठूंगा कि काश अगर मैं ट्रेड करता मुझे 40,000 का प्रॉफिट हो जाता, इतना मैं ये कर सकता था वो कर सकता था। वो सब आपको नहीं सोचना है, जो बीत गया वो बीत गया। ये मैं आपको चीज इसलिए बता रहा हूं बिकॉज बहुत सारे नए ट्रेडर्स यही गलती करते हैं, वो एक पर्टिकुलर डिसीजन ले लेते हैं मार्केट में एंड अगर वो डिसीजन ठीक जाता है देन वो अपने आप पे बहुत ज्यादा प्राउड फील करते हैं, लेकिन अगर वो डिसीजन उनके अगेंस्ट जाता है देन वो बहुत ज्यादा गिल्ट में आ जाते हैं कि यार काश अगर वो डिसीजन मैंने ना लिया होता देन देन मुझे बहुत ज्यादा अच्छा प्रॉफिट हो सकता था।
ऐसे आपको नहीं करना है। जो भी आपने डिसीजन ले लिया बस ले लिया, उसके बाद अगले स्टेप पे जाइए एंड अगले हफ्ते की वापस से तैयारी शुरू करिए। ऐसी ही ट्रेडिंग की जाती है। अगला आपको लॉन्ग रन में इवेंचुअली ट्रेडिंग करनी है, ऐसे ही आपको मेंटल अपनी साइकोलॉजी रखनी पड़ेगी एंड इसको लगातार ट्रेड करते रहना पड़ेगा। सो, यही था पूरे हफ्ते के बारे में। वेल, पूरा हफ्ता काफी पीसफुल गया है बिकॉज यहाँ पे कोई भी रेड डे नहीं है एंड एज अ ट्रेडर अगर कोई भी रेड वाला दिन नहीं जाता है देन ऑब्वियसली थोड़ा सा यहाँ पे रिलैक्सिंग तो रहता ही है। एंड गाइज इसके साथ साथ एक और मुझे अनाउंसमेंट करनी है, जो मेरा कोर्स है ऑलरेडी Algo Trading का, उसमें मैं अपनी स्ट्रैटेजीज कुछ अपडेट कर रहा हूं एंड ऑलमोस्ट नेक्स्ट वीकेंड तक सारी की सारी स्ट्रैटेजीज वो अपडेट हो जाएंगी। सो, अगर अभी तक आपने लॉग इन नहीं किया है, फटाफट जाके मेरे Algo Trading Course में लॉग इन कर लीजिए। उस ऐप का लिंक मेरे वीडियो का डिस्क्रिप्शन में ही है, आईओएस का एंड एंड्रॉइड का जो भी आप यूज करते हैं उसका लिंक यहाँ पे मेरी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप जाके लॉग इन कर लीजिए एंड उसमें आप जरूर उसको ट्रेड कर सकते हैं। वही सेम स्ट्रैटेजीज मैं भी ट्रेड करता हूं। एंड अगर आपको मेरे Algo Trading Course के बारे में कोई भी डाउट है, बेझिझक आप मुझे कभी भी पूछ सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर भी मैंने दिया हुआ है। सो, यही था आज की वीडियो के बारे में। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो एंड कुछ ना कुछ साइकोलॉजी के बारे में आपको जरूर समझ आया हो। So thank you for watching the video with lots of patience. Let's meet in the next video then.